जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent YouTube channel पे। अभी आप स्क्रीन पर एक नोटिफिकेशन देख रहे हैं। ये नोटिफिकेशन जारी किया गया हैवी व्हीकल्स फैक्ट्री के अंतर्गत और नोटिफिकेशन का डेट आप यहाँ पर देख सकते हैं 10/5/2023 को ये नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसमें आप किसी भी राज्य के रहने वाले हैं, यदि आप इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। बशर्ते इसका यहाँ पर कुछ कंडीशन रखा गया है फॉर्म भरने का और यहाँ पर एज के बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है, जिसके बारे में आपको जो जानना बहुत ही जरूरी है, तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, अन्यथा आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर पाएंगे। तो फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है इसके बारे में भी आपको जानकारी देने वाले हैं, तो वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा। और कोई भी आपको किसी भी तरह की जानकारी चाहिए वैकेंसी से संबंधित तो इस वीडियो पर एक लाइक कीजिएगा और वीडियो के नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसे दबाइए और बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लें। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर ये जानकारी दे दूँ, ये जो फॉर्म है कब से कब तक भरा जाएगा। तो यहाँ पर इन्होंने फर्स्ट में आपको जानकारी दे रखी है कि यहाँ पर जो फॉर्म भरने का तरीका और फॉर्म कब से कब तक भरा जाएगा। तो फॉर्म भरने की डेट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है 15/5/2023 से इसका फॉर्म भरना स्टार्ट होगा और 14/6/2023 तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और यही यहाँ पर बात करें एज की, कितने उम्र के छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, तो 15 से 24 वर्ष के जो छात्र इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे, जिसमें उम्र जो आपका काउंट किया जाएगा 14/6/2023 से आपका उम्र काउंट किया जाएगा। यदि आप जनरल के अंतर्गत आते हैं, जनरल कैटेगरी के अंतर्गत, तो आपकी उम्र 15 से 24 वर्ष होनी चाहिए। और यदि आप ओबीसी के अंतर्गत आते हैं तो 15 से 27 वर्ष होनी चाहिए। और यदि आप एससी एसटी के अंतर्गत आते हैं तो 15 से 29 वर्ष होनी चाहिए। और यदि आप पीएच कैंडिडेट है तो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है 10 साल की छूट। और यहाँ पर आईटीआई कैंडिडेट एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, यहाँ पर आपको जो जानकारी दी जा रही है इसमें जो आईटीआई की वैकेंसी निकाली गई है इसमें केवल एनसीवीटी और एससीवीटी के ही छात्र फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। अदर बोर्ड से यदि आपने आईटीआई कंप्लीट कर रखा है तो आप इस फॉर्म को बिल्कुल अप्लाई नहीं कर पाएंगे, आपका जो फॉर्म है रिजेक्ट कर दिया जाएगा। नीचे आप आएंगे साथियों तो यहाँ पर नॉन आईटीआई के लिए अलग इन्होंने जानकारी दे रखी है और आईटीआई के लिए अलग रखी है। तो नॉन आईटीआई के लिए आप ध्यान रखिएगा कम से कम आपका 10वीं में 50% होना चाहिए, जिसमें यहाँ पर जो रखा गया मैथमेटिक्स में और यहाँ पर जो साइंस है इन दोनों में आपका कम से कम 40-40 परसेंटेज होना चाहिए, जो छात्र नॉन आईटीआई के अंतर्गत फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और यदि आप आईटीआई के छात्र हैं तो ध्यान रखिएगा एनसीवीटी से या एससीवीटी से आपका आईटीआई कंप्लीट होना चाहिए। और दूसरी बात, आपका आईटीआई के छोड़कर यहाँ पर 10वीं में कम से कम 50 परसेंटेज होना चाहिए, वो ध्यान रखिएगा। और ये जो वैकेंसी निकल के आ रही है अप्रेंटिसशिप के अंतर्गत निकल के आ रही है, तो अप्रेंटिसशिप की ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको Registration करना जरूरी है। यदि आपने Registration नहीं किया है तो तत्काल कर लीजिए। और यदि आपको जानकारी नहीं है कि कैसे मोबाइल के द्वारा Registration किया जाता है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक लिंक दे रखा है, उसको आप क्लिक करके एक वीडियो आप देख लीजिए और आप मोबाइल के द्वारा भी Registration कर पाएंगे स्टेप बाय स्टेप। इतना यहाँ पर करने के बाद आप आसानी से फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। यही यहाँ पर ट्रेड की बात करें, किन किन ट्रेडों के लिए यहाँ पर भर्ती निकाली गई है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फीटर के अंतर्गत आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर मशीनिस्ट निकाला गया है, वेल्डर गैस एंड इलेक्ट्रिक देखने को मिल जाता है, इलेक्ट्रीशियन है, मशीनिस्ट है और वेल्डर, केवल इतने ही ट्रेडों के लिए यहाँ पर भर्ती निकल के आ रही है। टोटल यहाँ पर एक सौ यहाँ पर अड़सठ आपको टोटल यहाँ पर सीट खाली देखने को मिल जाती है, जिसमें आप किसी भी राज्य के अंतर्गत आ रहे हैं। यदि आप फॉर्म को अप्लाई करना चाहें तो अप्लाई कर सकते हैं। यदि फॉर्म भरने का यहाँ पर तरीका की बात करें तो आप नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पर आपको फॉर्म भरने का तरीका देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जो आपको देखने को मिल रहा है लोकेशन, आपको ऑफलाइन फॉर्म भरना है तो यहाँ से आपको इस लोकेशन पे ऑफलाइन फॉर्म को फिलअप करना है और डाक के द्वारा आपको यहाँ पर भेज देना है। और ये जो आपका प्रक्रिया करना है वो आपको चौदह छः दो हज़ार तेईस से पहले करना है, मतलब कि चौदह छः दो हज़ार तेईस तक ये जो फॉर्म है आपका पहुँच जाना चाहिए, नहीं तो आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर सिलेक्शन के बारे में इन्होंने जानकारी दे रखी है। तो जो इसमें आपका सिलेक्शन होने वाला है वो मेरिट बेसिस पे होने वाला है, किसी भी तरह का इसमें आपका एग्जाम नहीं होगा, तो बिल्कुल आपको कोई भी घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, ध्यान रखिएगा। नीचे आप आएंगे साथियों स्क्रॉल करते हुए तो यहाँ पर फॉर्म भरने के साथ साथ इसमें जो यहाँ पर फीस लगने वाला है, फीस चार्ज भी इन्होंने बता रखा है और ट्रेनिंग के दौरान कितना पेमेंट दिया जाएगा इसके बारे में भी इन्होंने जानकारी दे रखी है। यदि यहाँ पर फीस की बात करें तो सौ रुपये आपका फीस लगने वाला है, क्योंकि इन्होंने साफ तौर पे यहाँ पर पेमेंट आप फीस पे आप पढ़ेंगे तो इसमें यहाँ पर यहाँ पर सौ रुपये साफ तौर पे लिखा है, इसको आप ध्यान रखिएगा। इसमें मेडिकल फिटनेस की आपको यहाँ पे एक सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ेगी, जो कि जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे उस समय आपको ज़रूरत पड़ती है। फिलहाल आप इसको फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और कोई भी आपको यहाँ पर जानकारी चाहिए इसके अंतर्गत तो यहाँ पर हेल्पलाइन नंबर भी दिया गया, आप डायरेक्ट यहाँ से नंबर पे फ़ोन करके आप जानकारी भी प्राप्त कर सकते हैं। यदि आप आईटीआई के छात्र हैं और इस तरह की नई नई भर्ती की आपको जानकारी चाहिए तो इस वीडियो के नीचे आपको एक रेड कलर का बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसे दबाइए और बगल में घंटी वाला आइकन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पे क्लिक करें। इस तरह की नई नई भर्ती की जानकारी आपको मिलती रहेगी।